Welcome to future दोस्तों चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा तेक और चौरसी की धार फाइन कैसे लगाई जाती है। काफ़ी Carpenter भाइयों के कमेंट आते थे कि हमें फाइन टच चौरसी की धार कैसे लगानी चाहिए और इसके लिए कौन से स्टोन आते हैं। इंडिया में दोस्तों दो तीन कंपनी के स्टोन आते हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और कमेंट में आपने ये भी बताना ये आपको वीडियो कैसी लगी है। और दोस्तों जो सा वीडियो का लाइक का टारगेट हमने पाँच हज़ार का रखा है, ये मुझे पता है वीडियो चालू होने से पहले आप लाइक कर दोगे। चलो वीडियो शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये मेरे पास स्टोन है, cumi कंपनी का है, छः इंची बाई दो इंची का है। जो सा इसका प्राइस है, इसके ऊपर लिखा हुआ है एक सौ पचानवे रुपये, मार्केट में एक सौ साठ या डेढ़ सौ तक का मिल जाता है। दोस्तों इसका ये जो सा ग्रेड होता है ये दो हज़ार ग्रेड का होता है। आप लोगों का ग्रेड का पता नहीं होगा, कई Carpenter भाइयों को पता होगा। तो फाइन के लिए इससे यानी कि यानी हमें इससे और ऊपर का ग्रेड चाहिए होता है, यानी कि आठ हज़ार या दस हज़ार तक के ग्रेड का चाहिए। वो पथरी वो स्टोन कौन सा होता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये मेरे पास जापान का है, king gold stone G one है। ये देखिए मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। ये दोस्तों ये आठ हज़ार ग्रेड का स्टोन है। ये देखिए इसके ऊपर इन्होंने अपनी भाषा पर भी लिखा हुआ है, देखो मेड इन जापान लिखा हुआ है इसके ऊपर, और ये लिखा हुआ है आठ हज़ार ग्रेड। ठीक है, यानी कि जैसे हम कोई भी रेगमाल वगैरह लगाते हैं, जितना हम फाइन पेपर लेंगे सौ नंबर का, हज़ार नंबर का, यानी कि उतनी फिनिशिंग ज़्यादा आएगी। इसी तरीके के ये हमारे जो सी है ये जैपनीज है, और ये जैपनीज ये यानी कि अगर हमने फाइन धार लगानी है, पहले तो क्या करेंगे हम इंडियन धार पर लगाएंगे, ठीक है, दो हज़ार ग्रेड पर। उसके बाद जो हमने फाइनल टच देना है वो इस पर देना आठ हज़ार ग्रेड पर। और ये भी मैं बताऊंगा अगर किसी भाई को अगर परचेज वगैरह करनी है, ये भी मैं बताऊंगा कहाँ से आपको मिलेगी। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि जैसे हमारे इंडियन Carpenter भाई होते हैं, जैसे नए नए बच्चे आते हैं काम सीखने के लिए, वो क्या करते हैं पथरी को टेढ़ी कर देते हैं। ये देखिए पौने सूत के करीब है, उन्होंने टेढ़ी कर रखी है अंदर की तरफ, क्योंकि हमारी फिर ना धार सही लगती नहीं, धार हमेशा हमारी गोल हो जाती है। ये भी मैं बताऊंगा कि इसको सही करने का आसान सा तरीका कौन सा है। दोस्तों मैं आपको एक आसान सा तरीका बता रहा हूँ कि हम स्टोन को सीधा कैसे करेंगे। मैंने क्या करना है, ये मेरे पास जाली है, ये दो बाई एक की स्टील की जाली है, इसके नीचे मैंने आधी इंची की प्लाई रख दी है सीधी करने के लिए। हम दो तरीके से सीधी पथरी को कर सकते हैं, एक बालू के ऊपर भी कर सकते हैं, यानी कि बालू लेके जिससे हम मकान वगैरह बनाते हैं उसका, और एक हम जाली के साथ बिल्कुल सीधी कर देंगे। ये देखो टेढ़ी है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ, कहीं ये मत कहना ये सीधी थी आपने सीधी नहीं की। ये देखिए मैं पथरी की आपको शक्ल दिखा देता हूँ। और हमने क्या करना है, ये जाली ले लेनी, जाली को हमने इस तरीके से करना है आगे।
ये देखिए दोस्तों, ये कोने खाली होने लगे, ये कोने, ये पथरी बिल्कुल सीधी हो जाएगी, बिल्कुल जीरो जीरो हो जाएगी आपके। आप दोस्तों इसको रेत के ऊपर भी कर सकते हो, यानी कि रेत डाल के पानी डाल के आप उसके, अगर जाली नहीं है आपके पास, नेट नहीं मिलता जैसे स्टील वाला, तो आप उसके ऊपर भी कर सकते हो। ये देखिए ये भी कोना खा रहा है, ये बिल्कुल एकदम स्ट्रेट सीधी हो जाएगी। दोस्तों ये देखिए स्टोन हमारा बिल्कुल सीधा हो चुका है, बिल्कुल स्ट्रेट हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल सीधा हो गया ये। अब इसके ऊपर देखो ये तेग मेरी कितनी गोल नजर आ रही है इसके ऊपर, ये देखिए कितनी गोल है। अब बिल्कुल स्ट्रेट आपको नजर आ रहा होगा, इधर से मैं दिखाता हूँ, बिल्कुल सीधा हो गया। दोस्तों ये आसान तरीका है। ये दो बाई एक का मैंने स्टील का जाली लिया है। जाली अगर स्टील का नहीं लेना आप दूसरी भी ले सकते हो जी, एस एस की जाली है। <clears throat> और ये जो जितनी भी हमारी पथरी वगैरह बेकार होती हैं और बहुत सीधी हो जाती हैं, यानी कि नए के बराबर से चलने लग जाती हैं। आमतौर पर जो उनसे नए बच्चे आते हैं वो क्या करते हैं, बीच में से घिसते हैं। अब ये हमारा बिल्कुल सही हो गया। अब मैं आपको बताऊंगा फाइन धार के लिए हमें कितने ग्रेड का पत्थर चाहिए और कैसे धार लगती है। दोस्तों एक चीज़ और दिखाता हूँ, इस स्टोन की हालत कितनी ख़राब थी और देखो इसका कितना बुरादा निकला होगा। ये देखिए ये सारा स्टोन का है दोस्तों, ये देखिए कितना, ये सुरमा बन गया आंखों में डालने के लिए। दोस्तों मैं आपको चौरसी की धार लगा के बताऊंगा कि मैं कौन सा स्टोन इस्तेमाल करता हूं। दोस्तों इंडिया में नंबर वन है ये क्यूमी कंपनी का है, इससे बेस्ट पत्थर स्टोन नहीं है हमारे पास। और क्योंकि ये भी क्यूमी कंपनी का जो सा मैंने सीधा किया है, पहले हमका ये दो हज़ार ग्रेड का होता है, पहले हम इसके ऊपर धार लगाएंगे और फाइन धार के लिए हम आठ हज़ार ग्रेड का स्टोन लेंगे। चलिए इसके ऊपर हम धार लगाते हैं। चलिए दोस्तों धार लगाना शुरू करते हैं। दोस्तों जब हम धार लगाएं ये हमें जो सा हमारा पट्टा है एक जैसा निकलना चाहिए, यानी कि ये नहीं कि ऐसे डबक नहीं आनी चाहिए, तो यानी कि जो सी इसकी चौ, चौरसी की धार होती है लंबे समय तक नहीं चलती। हल्का सा फिर पानी डालेंगे और धार लगाते समय पथरी का हमने पूरा अच्छी तरीके से इस्तेमाल करना है। ये नहीं है कि एक ही जगह पर हमने ऐसे करना है, सारे सारे जो सा इलाका है इसका सारा हमने कवर करना है। अब इसके ऊपर बाला आ गया, अब क्या करेंगे, पीछे की तरफ हम करेंगे हल्का।
और दोस्तों जब हम बैग में रखते हैं, कई Carpenter भाई क्या करते हैं, इसको ना ऊपर उठा के रख देते हैं। ये बिल्कुल भी उठाना है, बिल्कुल साथ में साथ में चिपका हुआ होना चाहिए ये आपका। ये देखो ये बाला आ गया, ये आपको नजर आएगा, ये बाला इसका झड़ गया, ये बाला आ गया इसका, देखो ये रहा, ये रहा आपको। अब क्या करेंगे, जो सा हमने फाइन टच देना है वो हम इसके ऊपर देंगे। दो हज़ार आठ की ग्रेड की है। और दोस्तों इस पथरी की मैं आपको खासियत बताता हूँ, इसमें खासियत क्या है। सबसे पहले देखो जो सा इसका बॉडी बना हुआ है सारा नीचे का प्लास्टिक है। अब जैसे ये पथरी है, कई बार क्या होता है हमारी स्लिप हो जाती है, हमें आगे कील लगानी पड़ती है, कुछ ना कुछ करना पड़ता है। इसके अंदर क्या है, ये स्लिप ही नहीं होगी, इसका वजन इतना है, बहुत ज़्यादा है। ये कम से कम मेरे ख्याल जो सा इसका साइज भी मैं आपको बता देता हूँ, इसका साइज है कम से कम सवा आठ इंची ऐसे है और पौने तीन इंची का ऐसे है। तो इसके ऊपर हम फाइन धार लगाएंगे बिल्कुल। इसके लिए भी पहले थोड़ी देर इसको डबोना पड़ता है, पाँच दस मिनट के लिए ना इसको डबोना पड़ता है, फिर ये काम करती है।
Fifteen minutes later.
इसके बाद हमने क्या करना है, ऐसे ऐसे आपको मैं इसके साथ इसकी कटिंग करके दिखाऊंगा कितनी मुलायम कटिंग होगी इसकी, देखना बिल्कुल यानी कि ग्लास की तरह चमकने लग जाएगी यहाँ से। दो, दोस्तों ये पत्थर इतना मुलायम है, यानी कि इसके ऊपर थोड़ी सी भी आवाज़ नहीं आ रही, भी खिसकने की आवाज़ भी नहीं आ रही चोरसी की। इसके ऊपर धार देखना कितनी ज़बरदस्त लगेगी इसके ऊपर। और दोस्तों इसके साथ इन्होंने ये रबड़ दिया हुआ है, जैसे इसके ऊपर मैल आ जाती है स्टोन के ऊपर, ये इन्होंने दिया है साफ़ करने के लिए। ये देखिए ये हमारा साफ़ हो गया, जैसे चिकनाहट आ जाती है, ये हमारा स्टोन सारा साफ़ हो गया। ये देखिए ये रबड़ है, सारी मैल उतर गई। और दोस्तों इसमें ये कई कलर के आते हैं, यानी कि येलो में भी आता है, कई आपने फॉरेनर गोरे देखे होंगे इस्तेमाल करते हुए। ये इंडिया में आपको कहीं नहीं मिलेगा, जो सा ये मिलेगा कुलदीप सर के से कुलदीप सर के पास मिलेगा। स्क्रीन पर आपको सामने नंबर नज़र आ रहे होंगे, तो वहाँ जाके आपने कॉन्टैक्ट कर लेना उनसे। और जो सा इसका रेट है ये पचासी सौ के करीब है। कई भाई मुझे कमेंट मत करने देना भी हम ले नहीं सकते, मैं ये नहीं कह रहा आप लो, मैं तो सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों ये देखिए एकदम ये बिल्कुल शीशे की तरह चमक गया। ये देखिए अगर आपको कैमरे में नज़र आ रहा होगा, ये देखिए बिल्कुल ग्लास की तरह हो गया।
और मैं थोड़ा सा आपको पेपर है मेरे पास, देखिए पतले पेपर, वैसे इनके लिए मोटा पेपर चाहिए होता है। ये देखिए पेपर इनके लिए मोटा चाहिए होता है, ये पतले हैं बहुत ज़्यादा। मैं ऐसे करके दिखाता हूँ आपको, ये देखिए दोस्तों मेरे हाथ गीले, इसको ड्राइंग पेपर चाहिए होता है, मेरे पास है नहीं था, तो वो एकदम कट तो ये भी रहा, ये देखिए बट इसके साथ भी रहा दोस्तों। दोस्तों चौरसी की बिल्कुल मैंने फाइन धार करके आपको दिखाई है, मैं थोड़ा सा आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों फाइन धार कैसे लगाई जाती है, तो मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको सारा प्रोसीजर इसका बता दिया है। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आपको किस पर चाहिए, कोई भी काम आपको मुश्किल लगता हो तो आपने कमेंट बॉक्स में बताना, तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। आपने आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताना। और दोस्तों ये आपको वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ऑल का बटन दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। धन्यवाद।